कि इस बार मानसून काफी प्रभावी होने वाला है, अच्छी वर्षा होने वाली है। पहाड़ों पर भी जिस तरह की सूचना आ रही है, नेपाल से भी जिस तरह की सूचना आ रही है, भारी भारी बारिश होने जा रही है। तो ये निश्चित है कि नेपाल के से भी पानी आता है, उत्तराखंड का पूरा पानी आता है। हम सब लोग सजग हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी लगातार तैयारियों की समीक्षा की है। कल मैं बलिया से लेकर मऊ तक जो बाढ़ प्रभावित क्षेत्र हैं, हमने भी उसका दौरा किया है, वहां की तैयारियों को देखा है। प्रशासन पूरी तरीके से अलर्ट है। जिस तरह की भी परिस्थिति आएगी हम उसका सामना करेंगे। और हम लोगों ने पहले ही कहा है कि बाढ़ एक बड़ी समस्या है प्रदेश के लिए, लेकिन सरकार ने उसके अस्थायी समाधान के लिए एक मजबूत कदम उठाया है। अभी थोड़े समय और लगेंगे, लेकिन आने वाले चंद वर्षों में ही हम उत्तर प्रदेश की सम्मानित जनता को बाढ़ का सामना नहीं करने देंगे। इस स्थिति में आज उत्तर प्रदेश की सरकार है। तो प्रशासन की पूरी तैयारी है। विभागवार हमारे जितने भी प्रभारी मंत्री हैं, सभी लोगों ने बाढ़ प्रभावित अपने जनपदों का दौरा भी किया है, समीक्षा भी की है। माननीय मुख्यमंत्री जी समय समय पर उसकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं, वो भी समीक्षा कर रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि जैसी भी चुनौती आएगी उसका हम सब लोग सामना करेंगे। भारत सरकार इस बार बजट का उनका स्वरूप कैसा होगा, मुझे लगता है कि भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए, भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के लिए एक रोड मैप का दर्शन करने का अवसर हम लोगों को मिलेगा बजट के माध्यम से। अच्छा ही बजट आएगा। उत्तर प्रदेश की भी अभी मानसून सत्र हम लोगों का आना है। जल्दी मुझे लग रहा है कि उत्तर प्रदेश की भी विधानसभा चलेगी। कि इस बार मानसून काफी प्रभावी होने वाला है, अच्छी वर्षा होने वाली है। पहाड़ों पर भी जिस तरह की सूचना आ रही है, नेपाल से भी जिस तरह की सूचना आ रही है, भारी भारी बारिश होने जा रही है। तो ये निश्चित है कि नेपाल के से भी पानी आता है, उत्तराखंड का पूरा पानी आता है। हम सब लोग सजग हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी लगातार तैयारियों की समीक्षा की है। कल मैं बलिया से लेकर मऊ तक जो बाढ़ प्रभावित क्षेत्र हैं, हमने भी उसका दौरा किया है, वहां की तैयारियों को देखा है। प्रशासन पूरी तरीके से अलर्ट है। जिस तरह की भी परिस्थिति आएगी हम उसका सामना करेंगे। और हम लोगों ने पहले ही कहा है कि बाढ़ एक बड़ी समस्या है प्रदेश के लिए, लेकिन सरकार ने उसके अस्थायी समाधान के लिए एक मजबूत कदम उठाया है। अभी थोड़े समय और लगेंगे, लेकिन आने वाले चंद वर्षों में ही हम उत्तर प्रदेश की सम्मानित जनता को बाढ़ का सामना नहीं करने देंगे। इस स्थिति में आज उत्तर प्रदेश की सरकार है। तो प्रशासन की पूरी तैयारी है। विभागवार हमारे जितने भी प्रभारी मंत्री हैं, सभी लोगों ने बाढ़ प्रभावित अपने जनपदों का दौरा भी किया है, समीक्षा भी की है। माननीय मुख्यमंत्री जी समय समय पर उसकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं, वो भी समीक्षा कर रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि जैसी भी चुनौती आएगी उसका हम सब लोग सामना करेंगे। भारत सरकार इस बार बजट का उनका स्वरूप कैसा होगा, मुझे लगता है कि भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए, भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के लिए एक रोड मैप का दर्शन करने का अवसर हम लोगों को मिलेगा बजट के माध्यम से। अच्छा ही बजट आएगा। उत्तर प्रदेश की भी अभी मानसून सत्र हम लोगों का आना है। जल्दी मुझे लग रहा है कि उत्तर प्रदेश की भी विधानसभा चलेगी।